नमस्का दूस्तो, Stock Market Studies में फिर से एक बर आपको सागत है, तो आज यहाँ पर मैं बात करूँगा, दिगज एक Tata Group के कमपणी के बारे में, जिसका नामा पहले देख चुके है Tata Chemical, तो आज मैं Tata Chemical के पर बात करूँगा, क्योंकि Tata Chemical जो है, वो देखाजे तो Tata Group के एक दिग कमपणी के उपर नीबेस करना चाहिए, क्या कौन सा लेवेल है, जिस लेवेल के उपर में बाई कर सकता हूँ, तो इस तरह के से question के answer में आप है देने वाला हूँ, तो वीडियो को पूरा देखिए, बहुत कुछ information आपको इस चैनल के मदम से मिलता रहेंगे, और हाँ, मेर चैनल को में जौन किया तो जरू जाके जौन कर लिजेगा, क्योंकि युक्छेए वेलरी आपको डैली बेसिस, बैंग, निप टी, निप टी, और आदस कॉल का अलग अलग तेलिग्राम मिलेगा, वहाँ पर जाकर आप जॉन करिये, और कॉल को दिखिए, आपको अच्छा लगे तो टेलिग्राम में रहना नहीं तो आप एक्जीट हो जाना और चलो देख लेते हैं आज के सबसे पहले स्टॉक के बारे में देखे सबसे पहले में गूगल के उपर साच किया तो सबसे पहले जिस कोमपणी का नाम यहां पर दिखा वो है लिथियम आयरोन बैटरी तो लिथियम आयरोन बैटरी से ही चलते हैं तो सिर्फ गाड़िया लिथियम आयरोन बैटरी से नहीं चलते हैं और भी बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट लिथियम आयरोन बैटरी से ही चलते हैं तो ज्यादा तर आपी जो डिमांड है इंडिया में जितने सारे डिमांड है के जोरूरत होते हैं और वो देखाज़े तो Tata Group किसके साथ दिलिंग्स करते हैं वो Tata Chemical के उपर तो इसलिए मैं आज बात करूंगा ताता Chemical के उपर तो मैं वीडियो सुरू करने से पहले इसको दिखाने से पहले मैं जुरूर यहां पर एक डिस्क्लेमा जुरूर दूंगा, मैं इस वीडियो को आपको एड्यूर्मेशन परपस में दे रहा हूँ, आप कोई रिक्मेंडेशन नहीं समझ ले ना कि मैं इस लेबल से बाइ करने के लिए बोल रहा हूँ, कि इस लेबल को सेल आपको अच्छा लगे मेरे वीडियो और आपको information ठीक ठाग लगे तो आप study country के बात नीवेस करने के लिए सोचिए और हाँ कभी भी loan लेके कभी नीवेस मत करना यूकर loan लेके नीवेस करना बहुत मतलब गलती हो सकते है और आपका पैसा भी अगर कुछ भी तरीके से losses हो जा जो government का जो policies थे वो पिछले दिनों में news के मतम से सामने आया और market एक positive रिगट किया तो दिखें आपे company दिखें 999 तो overall company पिछले दिनों में 1000 क्रॉस कर चुके थे और company देखा जा तो 52 का हाई के नजदीग है 52 का हाई के नजदीग है क्योंकि दिखें का 52 हाई जो है वो 1158 है और company ने हाई किया पिछले दिनों में 1005 तो इसका मतलब company 52 का हाई के नजदीग है तो अच्छा का से momentum देखने को मिला यह को पांस दिन के चार्ट पर्टन दिखा दू तो पांस दिन में कुछ खास performance नहीं हुआ और एक मांद में obviously company ने बारा परसंतर का पूर रिटान दे च दिखेंगे तो 863 का रिटान company actually start हुआ था 1990 से भी पहले company market में मतलब listing हुआ 1999 से भी पहले तो आपको एक में आज tips दिखा रहा हो कि आपको company कप से start हुआ था आपको देखना है तो आप यहां से कुछ मी नहीं जो इसके लिखने के बाद BSC लिखने में आपको company कप से start हुआ तो चलो यहां पर दिखा रहा है 1990 से तो उससे भी पहले हुआ था तो थोड़ा से यहां पर data मुझे लगता है data यहां ठीक ठाक अबलेबन नहीं है तो company दिखें को बहुत पुराना company में पहले आपको बते चुका हूँ तो company 1939 से company start हुआ था और chemical industries के मतलब chemical industries के ऊपर company काम कर रहे है और इसका जो parent group है मतलब parent organization है आप देख सकते टाटा तो टाटा ग्रूब इसका parent organization है और इसका सब सी रदीस company है Tata consumer products आप देखें रिल्स इंडिया और आदास तो टाटा का chemical जो है वो एक large company है क्योंकि इसका company का market कर 25,000 करोड से भी चादा है और मैं एक चीज जरू क होगा इस company के उपर निवेस करने से पहले आप बहुत जारा study कर लेना क्योंकि एक volatility company है क्योंकि आप में चार्ट पर्टेन आपके सामने रखू का आप देखेंगे तो करूना के lockdown के time में करीबन करीबन 70% तक गिरावट हो गया था sorry 70% तक गिरावट हो गया था इस company का तो ब 30, 40, 50, 60% तक गिरावट आप जहल सकते हैं तो इस company आपके लिए ठीक ठाग रहेगा यही तो आप इस तरीके से company से दूरी रहे क्योंकि देखेंगे आप आप जब 10% गिर जाता है तो आप stock market में बहुत हल्चल शुरू है आपके मन में यहीं सोचन लग जाता है कि चलो आप company तो भरबाद हो किया मेरा पैसा तो पूरा दिया इस तरीके से कोई बात नहीं होते है अगर company के उपर आपका confidence है company का business model के उपर आपका confidence है company का fundamental financial leaders के उपर आपका confidence है तो अबिसली बो company आपको profit देगा ही देगा अगर देखें कोई लोग यहाँ पर सोचकर यह इस level में साय तो आपको patience होना जोड़ी होते है हाँ दो तीन तीन दीन में पैसन नहीं आएगा में आपको तो long term period के लिए सोचना चाहिए क्योंकि आप लोग term नहीं बसा गया तो यहाँ पर देखें का चार्ट पटन के बारे में थोड़ा साब को जानकारी दे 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 तो आपके यहाँ पर बहुत सारे support zone थे तो इस support zone को break नहीं कर पाया तो एक अच्छा का सा momentum दिखाया और आप मोवमेंट में जोरूर है मगर मुझे लगता है यहाँ पर जो breakout हुआ थोड़ा सा retest कर सकते हैं उसके बाद buyback मतलब back कर सकते हैं क्योंकि दिखिए आप जो volume के बारे में ब इस information को दे रहा हूं मैं आपको यह नहीं कर रहा हूं कि इस लेवल से टाच कि आप बैक कर जाएगा और आप यहाँ से नहीं कर सकते हैं इस तरीके से गल्ती मत करिएगा आप पहले study करिए और भी knowledge gathering करिए उसके बाद trading में आएगे तो trading में आना कोई मतलब ऐसे बात नहीं ह है कॉमपान का peer ratio 30 है कॉमपानी का return of equity and return of capital employee बहुत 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 low level में है कॉमपानी के दिखिए annual income है 256 करोड है और बात करो 7000 करोड का करजा भी है depth of equity 0.4 थी है मतला depth of equity भी थोड़ा सा यहां पर दिखा तो 50 मतला 0.50% तक depth of equity है कॉमपानी के प्रोमोटर के पास 38% holding है प्रोमोटर के पास free cash flow मतला हाथ में जो cash है कॉमपानी का total 804 करोड देखिए जितना cash रहेगा उतना company freely काम कर पाएं तो company का हाथ में अगर पैसा नहीं है तो वो कहा से pay करेगा तो दूसरा opportunity लेना पड़ेगा वो उसको loan लेना पड़ेगा और भी बहुत सरे गिरी भी रखना पड़ेगा तो उसके बाद वो काम को handle कर पाएंगे तो मेरे सब से cash flow जितना अच्छा रहेगा उतना ही company के लिए तो earning per share भी देखिए 32.6 rupees चलो अच्छा खासा है inventory day मुझे थोड़ा सा ज्यादा लगा क्योंकि ज्यादा दीनों लग रहा है company को invent करने के लिए product को production करने के लिए तो data's जो day है company को 50 days लग रहा है ये भी थोड़ा सा ज्यादा मुझे देखा क्योंकि 50 days लग रहा है company का हाथ म पैसा आने के लिए तो working capital days जो है बोट चलो ठीक ठागे 26.9 percent में है अभी देख लेता हूँ company जिस sector से बिलों करते है उसमे company chemical industry से बिलों करते है तो number 8 ranking में आते है company का नाम company देखे quarter basis result के बारें बार करूँ तो company के result बहुत absent डाउन है पहले तो company जबदल्स profit करते थे बीच म company ने करूने के lockdown के time में company उतना खास profit नहीं किया अभी देख लेते साल भर की बाद तो साल भर में company अच्छा का सा profit maintain किया बीच में 2014 में company loss किया था और कभी भी loss नहीं किया तो continue maintain कर रहा है positively है तो उतना खास aggressively नहीं है फिर भी देखे positive है company आपको return सांद दिया 10 साल में 21% और इन साल में 54% और एक साल में 24% overall बात करो company आपको 25% से भी ज्यादा return साल आना आपको दे रहा है तो अच्छा का सा parameter होने के नाते भी में जुरूर कहूंगा थोड़ा सा अब रिक्सी गेम खेल रहा है क्योंकि कि company का sales growth company का profit growth negative है तो company सिर्फ भागे जा रहा है इसका मतलब ब नहीं काल जाके आप निवेस कर दिजिएगा इस तरी के से parameter आपको देखना चाहिए इन्वेस्टर के बारे हैं बात करो देखें obviously promoter के पास 37% है उसके बाद जिसके पास सबसे ज़्यादा holding है वह है public 29.71% का holding public के पास है और एक चीज में जरूर कहूंगा FIS के पास 13.96% holding है सबसे future oriented company बन गया और company सिर्फ उसी सेक्टर में नहीं chemical के बहुत सारे fertilizer और बहुत सारे chemical industries के साथ जुड़े हुए है तो company के बहुत सारे countries के साथ जुड़े हुए है Europe, North America, America और Africa इस तरीके से countries के साथ जुड़े हुए काम करते हैं तो मेरे सबसे इस company के उपर आपका निवे इस कर सकते हैं तो मेरे वीडियो आपको कैसे लगे तो आप जुरू कमेंट करके बताना और मेरे वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक करना दोस्तों को सेयर करना और चैनल को सब्सक्राब भी करना मिलते नया स्टाक लेके तक तक के लिए अच्छे से रहिए अपने ख्याल लगे बाए